Welcome back दोस्तों, आज आपके लिए लेके आया हूं Oppo A79 5G और इस वीडियो में इस मोबाइल के कमाल धमाल Hidden Features बताने वाला हूं टिप्स एंड ट्रिक्स से। अगर इसको खरीदने की सोच रहे हो या फिर खरीद चुके हो तो वीडियो को शुरू से लेकर एंड तक ध्यान से देखना, आप खुद बोलोगे भाई मजा आ गया इस स्मार्टफोन को यूज करने में। तो फटाफट से करते हैं स्टार्ट। इस स्मार्टफोन की डिस्प्ले साइज काफी बड़ी है, लेकिन एक हाथ से मोबाइल को यूज करते हो तो एक कमाल की ट्रिक्स बता देता हूँ। जैसे कि यहाँ पर कोई भी एप्लीकेशन ओपन करना चाहते हो, बस हल्का सा स्लाइड करना है और आपकी फिंगर के नीचे सारी एप्लीकेशन आ जाएगी और आप इनको डायरेक्टली यहाँ से ओपन कर पाओगे। इस सेटिंग को ऑन करने के लिए आपको सिंपली होम स्क्रीन पर टैप करके रखना है, फिर मोर सेटिंग में जाना है, यहाँ पर मिलेगा आइकॉन पुल डाउन गेस्चर, इसके ऊपर क्लिक करके इसको ऑन कर देना है। ऑन करने के बाद में इधर से स्लाइड करके आप डायरेक्टली ओपन कर पाओगे। दोस्तों इस स्मार्टफोन में मजेदार फ्लोटिंग विंडो मिलता है, जिससे आप एक साथ में दो दो एप्लीकेशन पर ऑनलाइन रहकर चैटिंग कर सकते हो, दो एप्लीकेशन को एक साथ में चला सकते हो। जैसे मेरे स्मार्टफोन में फेसबुक और स्नैपचैट है, तो इन दोनों पर ऑनलाइन रहने के लिए पहले करता हूँ फेसबुक को ओपन, फिर आपको बैक आ जाना है, थ्री बटन के ऊपर क्लिक करना है, थ्री डॉट के ऊपर क्लिक करना है, यहाँ पर फ्लोटिंग विंडो का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर जाकर इसको ऑन कर देना है। आप देख सकते हो फेसबुक कुछ इस साइज में ओपन हो चुका है और इसको मैं कहीं पर भी एडजस्ट कर सकता हूँ, इसकी साइज को भी छोटा बड़ा किया जा सकता है। अब नीचे की साइड में स्नैपचैट को ओपन कर लेता हूँ। अब देख सकते हो यहाँ पर मैं दो दो एप्लीकेशन को एक साथ में चला रहा हूँ और इसकी साइज को भी छोटा बड़ा करके कहीं पर भी स्क्रीन के ऊपर एडजस्ट कर सकता हूँ। और इसमें आपको बैक आना है तो यहाँ पर इसके ऊपर डबल टैप कर देना है, वो फ्लोटिंग विंडो ऑफ हो जाएगा। स्मार्टफोन को और मजेदार बनाने के लिए आपको जाना है मोबाइल की सेटिंग में, वॉलपेपर एंड स्टाइल के ऊपर क्लिक करना है। यहाँ से आप वॉलपेपर मजेदार चेंजेस तो कर सकते हो और यहाँ से थीम्स वगैरह, लेकिन अब मैं आपको बताने वाला हूँ इसमें आपको मिलता है आइकॉन का ऑप्शन है। गाइस छोटी छोटी चीजें होती है जो अपने स्मार्टफोन को काफी मजेदार बनाती है, जैसे कि फेसबुक का आइकन हो गया, इंस्टाग्राम का आइकन हो गया। इसकी साइज को छोटा करना चाहते हो तो इधर स्लाइड करके छोटा कर सकते हो, बड़ा स्लाइड करके यहाँ पर देख सकते हो बड़े काफी अच्छे लगते हैं। और इनके है जो आपको नीचे नाम देखने को मिलते हैं, अगर आप चाहते हो कि इनके नाम दिखाई ना दे, बस आइकॉन को देखकर ही पहचान लेंगे, क्योंकि आइकॉन सिंपली काफी यूनिक लगते हैं, तो आपको इसको डिसेबल कर देना है। और यहाँ से देख सकते हो इनके नाम हट चुके हैं। और इनकी स्टाइल को अगर आप इनके आइकॉन को स्टाइल में चेंज करना चाहते हो तो यहाँ पर मटेरियल स्टाइल मिलता है, पर्पल हो गया। और कस्टम में जाने के बाद में आपको काफी सारी डिजाइन मिल जाती है जिनको आप यहाँ से इस तरीके से डिजाइन में बना सकते हो। ये वाला कितना यूनिक लग रहा है, फिर आपको अप्लाई कर देना है। अब जैसे कि होम स्क्रीन के ऊपर जाकर देखोगे इन सब की है जो आइकॉन इस तरीके से मजेदार हो चुके हैं। और इसके अलावा एक बार फिर से आपको वहीं पर जाना है वॉलपेपर एंड स्टाइल के अंदर, यहाँ पर आपको कलर्स का ऑप्शन मिलेगा। जैसे कि सिंपली क्या होता है ना, हम नीचे स्लाइड करते हैं तो इनका कलर ब्लू है, जैसे मैं अभी टॉर्च को ऑन करता हूँ इसका कलर ब्लू हो गया। डेली डेली एक ही कलर से बोर हो चुके हो या फिर आपका कोई फेवरेट कलर है तो उसको भी यहाँ से सेलेक्ट कर सकते हो। काफी अच्छे अच्छे आपको कलर्स मिल जाएंगे, वॉलपेपर से कलर उठा सकते हो।
तो मैं यहाँ पर ये वाला कर देता हूँ। आप देख सकते हो यहाँ पर इनका कलर चेंज हो चुका है। तो गाइज यहाँ से काफ़ी सारी कस्टमाइजेशन आपको इस स्मार्टफोन में मिल जाती है। क्विक सेटिंग के अंदर जाने के बाद में देख सकते हो नीचे स्लाइड करके इनको अभी ये जो राउंड सर्कल के अंदर है इनकी डिजाइन, लेकिन इनको आप विंडो यहाँ पर देख सकते हो स्कोर वगैरह में भी चेंजेस कर सकते हो।
अगर स्मार्टफोन को एक हाथ से यूज करते हो तो यहाँ पर आपको काफ़ी सारी सेटिंग
ऑन कर लेना, काफी मजा आएगा। जैसे तो पहले डबल टैप करते ही लॉक हो जाता है, डबल टैप करते ही ऑन हो जाता है। और इसके अलावा भी मैं आपको काफी मजेदार ट्रिक्स एंड टिप्स बता देता हूँ। सिंपली आपको इसके लिए जाना होगा मोबाइल की सेटिंग में। यहाँ पर आपको home screen and lock screen के ऊपर क्लिक करना है। इसमें आने के बाद में यहाँ पर डबल टैप टू लॉक है, इसको ऑन कर देना है। और नीचे आने के बाद में double tap to wake up turn off screen, इसको ऑन कर देना है। और राइज टू वेक को ऑन करने के बाद में क्या होगा, जैसे स्मार्टफोन लॉक है और इस तरीके से अगर फ्लिप करते हो तो इसकी लाइट ऑन हो जाती है। और एक चीज देखी होगी आपने, जैसे में हमें जो आपको नोटिफिकेशन ड्रॉअर नीचे लाना होता है तो इधर से स्लाइड करके नीचे लाना पड़ता है, दूसरा हाथ काम में लेना पड़ता है। एक हाथ से यूज करोगे तो कुछ इस तरीके से अनकंफर्टेबल मोड में जाकर ऑन करना पड़ेगा। लेकिन क्या हो अगर इधर स्लाइड किया और ये नोटिफिकेशन ड्रॉअर इसकी जगह पर नीचे आ जाए, तो ऐसा बिल्कुल कर सकते हो। बस इसके लिए आपको मोबाइल की सेटिंग में जाना है, home screen and lock screen के अंदर जाकर यहाँ पर swipe down on home screen के ऊपर क्लिक करके नोटिफिकेशन ड्रॉअर के ऊपर क्लिक कर देना है। अब देखोगे नीचे से हल्का सा स्लाइड किया और नोटिफिकेशन ड्रॉअर नीचे आ जाएगा। दोस्तों आज के टाइम में सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट होती है वो है प्राइवेसी। कोई भी फोटो वगैरह को हाइड करना हो या फिर एप्लीकेशन को हाइड करना हो तो बिल्कुल इस स्मार्टफोन में सभी कुछ कर पाओगे, कोई दूसरी एप्लीकेशन डाउनलोड करने की जरूरत नहीं है। बस इसके लिए आपको सिंपली मोबाइल की सेटिंग में जाना है और यहाँ पर प्राइवेसी के ऊपर क्लिक करना है, प्राइवेसी पर दोबारा क्लिक करना है। फिर देख सकते हो यहाँ पर app lock लगा सकते हो, हाइड ऐप कर सकते हो, प्राइवेट सेव कर सकते हो। दोस्तों ये सेटिंग ऑन करके जरूर रख लेना, प्राइवेसी के लिए काफी जरूरी है, क्योंकि आपने देखा होगा काफी वीडियो वायरल होते हैं, काफी इंफॉर्मेशन लीक होती है। तो यहाँ पर सबसे पहले बता देता हूँ प्राइवेट सेव, कोई भी फोटो वगैरह हाइड करना चाहते हो तो पहले आपको पासवर्ड सेट करना होगा, चाहे पैटर्न सेट कर सकते हो, पासवर्ड कुछ भी लगा सकते हो इसमें। तो मैं 4 डिजिट सेलेक्ट कर लेता हूँ, यहाँ पर एग्जाम्पल के लिए 1 2 3 4 लगा देता हूँ। आपको हार्ड पासवर्ड लगा देना है और फिर अंदर आओगे तो आपको एक क्वेश्चन का आंसर देना है। ये क्यों जरूरी है, अगर आप पासवर्ड भूल जाओ तो यहाँ पर इसका आंसर देकर सिलेक्ट कर सकते हो, फॉरगेट कर सकते हो। और इसमें काफी सारे क्वेश्चन है जो आप सिलेक्ट भी कर सकते हो। फिर आपको राइट के ऊपर क्लिक कर देना है और गो it कर देना है। अब देख सकते हो कोई भी इमेज, ऑडियो, डॉक्यूमेंट हाइड करना है तो आप यहाँ से डायरेक्टली इसको हाइड कर सकते हो। जैसे ये फोटो है उसको हाइड करना है या एल्बम के अंदर जाकर, तो सेट एज प्राइवेट यहीं से आप कर पाओगे और वापस आकर यहीं पर इसको शो कर सकते हो। और इसके अलावा आप कोई भी एप्लीकेशन को लॉक लगाना चाहते हो तो यहाँ से आप लॉक लगा सकते हो, उसको सेलेक्ट करना होगा, गोइट के अंदर जाना है, इसको ऑन कर देना है। अब अमेज़न को मैं लॉक कर देता हूँ, अमेज़न लॉक हो चुका है इसी पासवर्ड के अंदर।
और कोई एप्लीकेशन हाइड करना चाहते हो तो उसके ऊपर हाइड एप्लीकेशन के ऊपर क्लिक करना है, सेम वही पासवर्ड सेट करना है। अब आपको जो भी एप्लीकेशन हाइड करनी है वो यहाँ से कर सकते हो। जैसे कि मैं यहाँ पर नीचे आने के बाद में क्रोम ब्राउजर को हाइड कर देता हूँ, फिर सेटिंग के ऊपर क्लिक करना है और ये कुछ कोड लगाने हैं। ये कोड क्यों आगे बताता हूँ क्या काम आएंगे। स्टार्ट में हैच होना चाहिए 2580 हैच, कुछ भी कोड लगा सकते हो, चार कोड होने चाहिए स्टार्ट में और लास्ट में हैच होना चाहिए, डन। अब यहाँ पर मैंने क्रोम ब्राउजर हाइड किया तो वो कहाँ पर देखने को मिलेगा, तो जो आपको मैंने लास्ट में कोड बताए थे वो डायलर के अंदर आकर यहीं पर फिर से लगाना है। जैसे कि स्टार्ट में हैच, फिर यहाँ पर 2580 हैच, और देख सकते हो जो भी एप्लीकेशन हाइड की थी वो शो हो जाएगी। तो गाइज Video पसंद आए तो प्लीज आपसे एक रिक्वेस्ट है, प्लीज गाइज चैनल को SUBSCRIBE जरूर कर दीजिएगा और जिसके पास में ये स्मार्टफोन है उसको ये वीडियो सेंड जरूर कर दीजिएगा, जो उसको भी काफी आसानी हो जाए। अब मैं आपको यूट्यूब के मजेदार फीचर्स बता देता हूँ, इस स्मार्टफोन में ही यहाँ पर काम करेगा। जैसे कि सिंपली क्या होता है, हम यूट्यूब पर कोई भी गाना वाना सुन रहे होते हैं तो बैक आने के बाद में है वो, जैसे मैं ये वीडियो चलाता हूँ एक बार, अब मैं जैसे ही बैक आता हूँ तो वो वीडियो रुक जाती है। कभी कभार क्या होता है, हमें बस गाना सुनना होता है ओनली फॉर, तो यहाँ पर जो भी सॉन्ग प्ले करना चाहते हो तो उसके लिए आपको एक मजेदार ट्रिक्स मिलती है। वो ऑन करने के लिए आपको जाना होगा मोबाइल की सेटिंग में, यहाँ पर स्पेशल फीचर के ऊपर क्लिक करना है, स्मार्ट स्लाइड बार को ऊपर जाना है, फिर इसको बस ऑन कर देना है। अब आपको वापस बैकग्राउंड को, यूट्यूब को बैकग्राउंड में चलाने के लिए आपको यहाँ पर जाना होगा यूट्यूब में। जैसे यूट्यूब में आ गए, मैं इसकी आवाज़ कम कर देता हूँ फिर बताता हूँ आपको। अब आपको क्या करना होता है, बस इधर से स्लाइड करोगे तो यहाँ पर आपको ऑप्शन मिल जाएगा बैकग्राउंड स्ट्रीम का, और ये स्मार्ट मजेदार स्लाइड बार भी आ चुका है। अगर आप कोई भी एप्लीकेशन यूज करते हुए कोई दूसरी एप्लीकेशन ओपन करना चाहते हो कुछ देर के लिए, तो उसको यहाँ से डायरेक्टली स्मार्ट फ्लोटिंग विंडो के अंदर ओपन कर सकते हो, जैसे कि कुछ इस साइज के अंदर, और उसमें आप आंसर वगैरह देखकर वापस उसको ऑफ भी कर सकते हो। तो इसी तरीके से आपको यूट्यूब को बैकग्राउंड में चलाने के लिए यहाँ पर बैकग्राउंड स्ट्रीम का ऑप्शन ऑन करना है, फिर यहाँ पर टर्न ऑन का ऑप्शन आएगा, उसको ऑन कर देना है। अब जैसे कि देख सकते हो मैं उस सॉन्ग को प्ले करके दिखा देता हूँ। जैसे कि एक बार फिर से आपको वहीं पर जाना है और यहाँ पर बैकग्राउंड स्ट्रीम को ऑन करना है और देख सकते हो यहाँ पर सॉन्ग प्ले हो रहा है। तो इस तरीके से आप यूट्यूब को बैकग्राउंड में भी चला पाओगे। इस स्मार्टफोन की प्राइस है बीस हजार रुपए और यहाँ पर आपको काफी सारे ऑफर्स भी अभी मिल जाते हैं। जैसे कि यूपीआई से आप ट्रांजेक्शन करते हो तो वहां पर आपको हजार रुपए का डिस्काउंट मिलता है। ये आपको कोई भी बात नहीं बताएगा, तो बस शॉपकीपर को जाकर आपको खुद बताओगे तो वो आपको ये ऑफर दे देगा। इसके अलावा गाइज यहाँ पर कैमरा में कौन-कौन से फीचर्स मिलते हैं बढ़िया फोटो क्लिक करने के लिए वो भी बता दूंगा।
सबसे पहले नाइट कैमरा मिलता है जो एक एकदम एवरेज है और वीडियो क्वालिटी यहाँ पर इस स्मार्टफोन में ओनली 1080p 30 FPS में वीडियो रिकॉर्ड कर पाओगे। फोटो हो गया जिसके अंदर आपको काफी सारे इफेक्ट वगैरह फिल्टर मिल जाते हैं। अब बात करते हैं मेन कैमरा पोर्ट्रेट कैमरा की, जिसमें आप फोटो क्लिक करते हो तो यहाँ पर इसके ऊपर क्लिक करोगे तो बैकग्राउंड में ब्लर ज्यादा करना है तो 1.6 या फिर इधर स्लाइड करके 0.95 पर कर सकते हो। इसके अलावा इसके ऊपर क्लिक करने पर आपको वीविड का ऑप्शन मिल जाता है जो आईफोन में देखने को मिलता है, जिसमें काफी कलरफुल फोटो आती है, तो उसको भी सिलेक्ट करके पोर्ट्रेट मोड में फोटो क्लिक कर सकते हो। अगर आपको ब्यूटी मोड ऑन करना है तो इसके ऊपर क्लिक करना है, रीटच के ऊपर क्लिक करना है, इसको बढ़ा देना है। अब आपको स्क्रीन टोन अच्छी देखने को मिलेगी। और इसके मोर कैमरा में आने के बाद में आपको प्रो मोड, एक्स्ट्रा एचडी का ऑप्शन मिलता है। एक्स्ट्रा एचडी के अंदर क्या होता है, जैसे आप कोई भी फोटो क्लिक करते हो तो उसमें जूमिंग भी कर सकते हो यहाँ पर, और जूमिंग करने पर सिंपली मैं आपको बता देता हूँ वो एच डी मोड के अंदर आएगी। जैसे मैंने फाइव एक्स में फोटो क्लिक किया तो ये एच डी मोड में है और इसको भी मैं जूमिंग करके देख सकता हूँ, काफी ज्यादा डिटेल देखने को मिलेगी इसके अंदर। तो इसी तरीके से आप आउटडोर में ये क्लिक करके जरूर देखना, क्योंकि क्या होता है ना, नॉर्मल कैमरे से अगर फाइव एक्स में फोटो क्लिक करते हैं तो वो भाई पिक्सल्स वगैरह उसके फट जाते हैं काफी हद तक के। तो और मोर में आपको और भी मजेदार फीचर्स मिल जाएंगे, slow motion, time lapse, sticker, text scanner, camera में ये सारे मोड्स मिलते हैं इसके। इसके बाद में अब बात करते हैं बैटरी की। यहाँ पर देख सकते हो बैटरी कुछ इस तरीके की स्टाइल में अंदर की तरफ परसेंटेज शो हो रहे हैं। अगर आपको बैटरी के परसेंटेज ऑन करने हैं या फिर बैटरी की स्टाइल को चेंज करना है तो इसके लिए आपको सिंपली जाना है मोबाइल की सेटिंग में। यहाँ पर आने के बाद में आपको बैटरी का ऑप्शन मिलेगा, इसके ऊपर क्लिक करना है और क्लिक करने पर सबसे नीचे मिल जाएगा show battery level in status bar, इसके ऊपर क्लिक करके और यहाँ पर देख सकते हो बैटरी के परसेंटेज को। अगर बैटरी के इनसाइड में शो करवाना है तो इसके ऊपर क्लिक कर सकते हो, अगर आउटसाइड में शो करवाना है तो इसके ऊपर क्लिक करोगे नीचे वाले ऑप्शन पर तो आउटसाइड में बैटरी के परसेंटेज शो होंगे और do not show इसके ऊपर ऑन कर सकते हो। और बैटरी के स्टाइल को चेंज करना है तो अभी देख सकते हो यहाँ पर हॉरिजॉन्टल के अंदर यहाँ पर आपकी बैटरी है तो उसको वर्टिकल के अंदर कर सकते हो, लूप में कर सकते हो। लूप एक नया यूनिक फीचर्स है जो राउंड सर्कल में दिखाई देगा, जितनी बैटरी होगी उतने यहाँ पर आपको है जो फिल हुआ दिखाई देगा। और बैटरी के परसेंटेज, बैटरी देखना ही नहीं चाहते, बस यहाँ पर do not show कर दो, ओनली आपको परसेंटेज शो होंगे। तो ये इस तरीके से भी आपका स्मार्टफोन काफी यूनिक लगेगा। एक चीज आपको बता देता हूँ, जैसे व्हाट्सएप से मैसेज आता है तो यहाँ पर व्हाट्सएप का आइकॉन दिखाई देता है, जैसे देख सकते हो सेटिंग का मैसेज आया हुआ है तो यहाँ पर आपको सेटिंग का नोटिफिकेशन दिखाई दे रहा है। तो आप चाहते हो कि यहाँ पर जिस एप्लीकेशन से मैसेज आता है उसका नोटिफिकेशन दिखाई ना दे, क्योंकि कोई पास में बैठा होता है तो उसको पता चल जाता है कि अपन ये एप्लीकेशन यूज कर रहे हैं। तो यहाँ पर नोटिफिकेशन आइकॉन के ऊपर क्लिक करके शो नंबर पर क्लिक कर देना है। अब आपको उसका आइकॉन शो नहीं होगा, बस उसके नंबर शो होंगे कि कितनी एप्लीकेशन के मैसेज आए हुए हैं। और स्मार्टफोन में कितनी एमबीपीएस स्पीड यूज कर रहे हो उसको जानने के लिए real time network speed on कर देना है। जब भी आप नेट यूज करोगे तो यहाँ पर आपको स्पीड शो हो जाएगी।
फाइनली अब बात करते हैं नीचे वाले जो बटन दिखाई दे रहे हैं, बैक बटन राइट के अंदर है, इसको लेफ्ट में करना चाहते हो या बटन को बिल्कुल हटाना चाहते हो तो इसके लिए होम स्क्रीन पर टैप करके रखना है, फिर मोर सेटिंग में जाना है और इसमें जाने के बाद में यहाँ पर सबसे नीचे मिलेगा सिस्टम नेविगेशन, इसके ऊपर क्लिक करके अब अगर आप बैक बटन को राइट इस लेफ्ट में करना चाहते हो इसके ऊपर क्लिक करके लेफ्ट में कर सकते हो और बटन को हटाना चाहते हो तो गेस्चर के ऊपर क्लिक करके यहाँ पर इस बटन सारे बटन को हटा भी सकते हो। तो और बैक आना है तो इधर से स्लाइड करके बैक आ जाओगे, इधर से स्लाइड करके बैक आ जाओगे और होम स्क्रीन पर इधर से जा सकते हो। एक मजेदार चीज बता देता हूँ, जैसे कि हमने फेसबुक ओपन किया, इसमें जो कुछ भी यहाँ पर शो हो रहा है तो वो क्या है, हम बैक तो आ जाते हैं लेकिन किसी के सामने रिसेंट टैब को यूज करते हैं, जैसे कि इधर से स्लाइड करके, तो जो भी फेसबुक के अंदर जो कुछ भी है वो यहाँ पर शो हो जाता है। या फिर यूट्यूब के अंदर है जो भी यहाँ पर, जैसे मैं यूट्यूब को प्ले करके दिखा देता हूँ एक बार एग्जाम्पल के लिए, यूट्यूब को ऑन किया और इसके अंदर जो कुछ भी होगा वो यहाँ पर मुझे शो हो जाएगा। जैसे कि देख सकते हो यहाँ पर शो हो रहा है दोनों तीनों एप्लीकेशन का। तो आप इसमें कोई भी एप्लीकेशन हाइड भी कर सकते हो, इसके ऊपर क्लिक करके यहाँ पर हाइड कंटेंट कर देना। अब यूट्यूब के अंदर जो कुछ भी है वो शो नहीं होगा बाहर से आपको। तो दोस्तों ये थे Oppo A79 के Hidden Features. अगर इस स्मार्टफोन के बारे में कुछ और भी जानना चाहते हो तो प्लीज चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा, कमेंट कीजिएगा, मैं आपको रिप्लाई दूंगा या फिर नेक्स्ट उसके ऊपर वीडियो भी बना डालूंगा। तो दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट मजेदार वीडियो में, तब तक के लिए बाय बाय और सब्सक्राइब कर, करना।